गुद मॉनिंग अजसी पञजाब दे इतिहास बारे जानकारी लमागे पञजाब दा इतिहास जो की अपनी master trader, lecturer ये सारी post आले बहुत ज़ुरी है ता पञजाब दे इतिहास जीसी गल-करी है ता पञजाब दा इतिहास थान। शुरु तो लहकर मजणाब देगे थाने कबचा हो गया ही उस तो बाद पंजाबते तरी बेच जड़ह Yoga अठाग io favour शामील अाज मास्टर वीडियो लहकर है अर rested अठाग ऑशीश है तरी तोड़े अक फर था पहला है पंजाब नाधी हद्डा समय समय बदल दरियां पस्ट करो पंजाब दे न आधीगल करे करें था करें जो सब्री पंजाब हो पंज आब बाड़ीतर दियाँ पर पहला सक्त आब सी ता सप्पो हाज दा सी रिगवेदी काल वीच पंजाब नू सब सिंदू किया जान्दा सी इस समय पंजाबी सत्दरियां सत्लुच, रावी, ब्यास, चनाव, जेयलम, सिंद, अते सरस्वती, शामिल संद, सरस्वती अते जड़ी सिंद है वो पंजाबियां बाहरलियां हद दाहन उस्तों बाद पंजणद, अपने रिगवेद तो बाद आपने आगया महा कावा ते पुराणा वीच पंजाब नू पंजणद दाना दिता गया है, पंजाब नू इहे ना इथे रहन वाले पंजदरियां माकारन मिले होया है उस्तों बाद पैंटा पतामिया, जो पैंटा पतामिया है युनानिया नी पंजाब ते कबजा करन तो बाद इसनों पंजदरियां दर्जा दिता सी उसलिए पंजाब नू लाहोर सुम्बा के हाँ जानदा सी अकबर ने पंजाब नू मुल्तान ते लाहोर नमक दो सुम्बा विच वंड दिता सी उस तो बाद लहोर सुबत लहोर राज लग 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 ने महाराया रंजी सिंग ने पंजाब नो लहोर राज दना दिता गया सी इस से में पंजाब दे होदा जब सी उत्तर विच लदाख तो दखन विच शिकारपुर तक अधे पूरा भी सतल लग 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 पच्छम विच पेशावर तक फैलियां होई असर पंजाब प्रांत अंग्रेज्जा ने पंजाब नो ब्रिटिश राज विच शामिल क अधे दखन विच राजस्तान तक फैल गईयां 1911 इस वी विच दिल्ली नो पंजाब नालो बख करके पारदी रास्ता नी बना दिता गया ते 1907 विच पारदी वंड समय पंजाब दे दो हिस्से कर दिते गई अध्दा पंजाब पाकिस्तान विच चला गया उनिसो च्छाट दे विच तुसी देख देए और नमबर निसो च्छाट सी साली प्रेट कर देया आप अशादेया था अरते पंजाब दी वंड किती गई पंजाब इचो हर्याना दा ना नमा प्रांत बनिया ते कुछ हिस्से ने हिमाचन प्रदेश नो दे दिते गई पंजाब दी तरती ते किती गई हिंदू तर अमते सिख तर अमदा जनम एसे तरती ते होया महा पारत्त युद पंजाब इच लड़ा गया शिरी कृष ने गीता दो प्रेश भी इथी दिता एसे तरती ते ही चंद्रकुक्त मोर्या ने पारत्त पहला सामरा स्थापित किता पारती थे आसीया मत्त पुर लड़ाय थे लड़िया गया खाल सा पंत ती स्थापना इस तरती ते कितुगे इस तरती ते महाराय रण जी सिंघ ने पहला सिख सामरा स्थापित किता पहले नो सिख गुरू सहिबान ने पंजाब इच ही जनम लिए गुरु गविन शिंग ज यह पूरव विच असाम तो लाके पच्छम विच अफगानिस्त्तक खाला हुए हिमाला परवत पंजाब लई कवर्दा शित होई है यह पंजाब दे पारदा सदिया तक दिए गए दार रहे दार यह दे आए खैबर बुलान पूरम टोची यह ते गोमन पंजाबी चानवले जातर मिदेशी हमलावारे अधे वपारी इना दर्यारा ही आए हम अर्द पहाडी परदेश एहे परदेशी वालिक पहाडियां ते पंजाब दे मेदानी पार का दे भी चिस्थित है इस परदेश नो तर्राई पहाड़ी परदेश होनकारन इत्थोधी पूमी का टुप जाओ है अधे वसों भी बहुत ज्यादा संग्री नहीं है उस्तों बाद मेदानी परदेश पार अर्द सक्तों बड़्डा ते महत्तकुर्ण खड़्ड है यह परदेश सींद ते जमना द्रिया वादे विचालिस सब्सक्रावाई पंजाबवाई परदेश विचे रहने हैं पंजाबड़ जलवाई व पंजाब़ जलवाई विच बहुत ज़्यादा बिंता पाई गई है यह तो इसनली फ़फना की करदे ने टके रहने हिसलिए विदेशी हमला नहीं कर दे तो प्रृष। तो उपजाव मिधान निर्माद हिमाला परवत तो वल्शु प्रूध तो अस district का निर्मान। तो वल्शु में परवत तो न महीक निर्मालो तो परवत मांसुन। देखकां निर्माद मृत्तार। पंजाब आते नाल लग दे खित्रा विच वर्का करते हैं एक वर्का के ती बड़ी लिए बहुत ज्यादा वदिया साधित हुंदिया है जिसे लानिया दी खिचती करें ता पंजाब हमालिया दी वादिया विच शीमलाडल होजी कुलू और ली मनाली वर्के बहुत क्वांटिटी दे भी चुंदिया ने लोका दा अर्थिक जीवन बदी है जिए पंजाब दी होंदा दा अरकरी इंदी गल करें जिकर हमालिया ना होए ता शायद पंजाब दी होंदी ही ना होए पंजाब दे एक वड़े हिस्से दा निर्मान हमालिया तो निकलर वालिया न देखो उपजाओ को मियां वदिया खेटता रहे लोगानू रुजगार मिलदा खेटी बाड़ी देविच फसलादी पैदावार जादा हुं दिया बेड़ा वकरिया दी लोग पाल देने ते विदेशी वपार बहुत वदिया हुं दे ते इस पर गल करिये लोहोर मुलतान पे ये सुल्जिया रहा काफी लंबा समा शेयरा दी गल करिये लहोर मुलतान पे शावर सरे दा विशेश मत तब रहे है समाजिक प्रबाब दी गल करें अनेका हमला रुपारी पंजाब दिरस्ते पार अरदा खोले ने विचे बहुत सारे पंजाबी ची बस गई उनने ते लोक पंजाबिया दे जीवन ता की बन गया अंग बने गया तार्मिक दी गल करिये ता हिंदू तर हमें सिखत अन्दा जनम होया तार्मिक साइट विच पंजाब रच्या गया संतमा आत्मा फकीर पंजाब इच आये हमने तरमादा प्रचार किता मुगला ते अफगाना ने यसे डिएल शब्दे तरमादा मिस्तार होया अगे द्याध शब्द तो के पाव हैं । ताजने आसी गलगर कर ने दो आब दो शब्दा ने मेलन ने नी थे वा तो ढ तौ दो रिन आवा और्ध स फॉल नस बनालनेशे यहाद रखना थे पहला गल ना परिश्ट से सेमें प ब्यास इते सतलओं विचकार झालए खेतर्ना के लंदर दवान यंद стенड. बारी हैं, इलाका पंजाब ते मात्घी विचकार झालए खेतर्ना 10ьं तो लहूर ऋरौन इमेश्शार इसी दो जाब के लंदर के लंदरी हुएव高ते हाँ रचना दी गल करिए राविय ते चनाव दर्यावा दे विचकार लेके तनू रचना द्वाब के आएंदे है गुजरावला दे शेकपुरा इस दे दो परसिद शेहर है चज दी गल करिए चनाव दे जेलम दे विचकार लेके तनू चज द्वाब के आएंदे है पन्जाब दे तिहा समयां जडी उकडार ते मितिहास नावा दे ने ज़िता है क्यों अopes और्मिक टे नम हमेशा सिख अफरत करें रही हैं इसलिए उन्हें सिख ना संब एता तोड मरोड के पेश किते हैं पंजाब युद्धा था खाड़ा, पंजाब में काफी लंबा समय था कि युद्धा खाड़ा बना रहा है युद्धा विच पंजाब्या पारी नुकसान हो यादे अन्हाने पारी जुलम किते अपनी जान बचान ले यादे जंगला पहणा वी जाके लुखना पया पंजाब्या जादा समासं घर्शावी चीवतिया इन भी धी तैस्टी आमले पंजाब थे उंदे रहे जातर हमले अधा में मकशदन सी तानलोटना ते रता परचार करना ते दूसरी आपार्माशन ही न स्ट करना देश्डी बंड दा प्रवाव प्रवाव दाक्रवाव प्रवाव स्टूअ सेटश्टूअ पाई बाला वाली जनम साखी कुछी थी आसकारा दा मनना है कि इस दिरचना गुरु नानक देव जी देखना नेकिती सी परेनेका तिया आसकार इस गल नूं सही नहीं मननने इस जनम साखी विच अनेका मनकड अन्तगला नूं शामिल किता गया इस लिए रिचकार ने अनेका ताध अशुद्ध रहन इसलिए जनम साखी नूं कट परोव सेवग मनना गया है ग्यान रतनावली एजनम साखी दी रचना गुरु गोबिन सिंग जिद शर्दालूकी ने किती सी पाई मनी जी ने किती सी कि इस दिर अचना गुरु गो अभीन सीद जीवन गाल दोरान किती गई सी एपाई गुर्दाज जीदी पहली वारतियादारते है इसले ये कटनावादा तर्तिव बरवनन किता गया है इस विच कल्पनिक कटनावा कथावा शामिल नहीं है इसले ही जनम साख्यन भी प्रोस्यमा अंदे मन्या यांदे है ते पंजाब दे जड़े इतिहास दे सोमेवेचे सीखता आर्मिक साहिद दमलंकर करो ता पहला गलक कर दे आशी आदगरंट साहिब गुरुब्रंट साहिब दे नानाल भी जाने आंदे है गुरुब्रंट साहिब दी रचना इतिहासिक द्रिष्टी तो नहीं कित दी गई पर इस तो सनु उस समें दे राई निदिक ता आर्मिक समाजी कते आर्थिक जीवन बहुत बारे बहुत जयादा किया जानकारी मिल दी है। गटनावा आथे उस समेधि तार्मिक रासी, आर्थिक हलाता, गुरु साहीब ना समधि सिखा दे जीवन, आथे बेदी वाइश, सोड़ी वाइश, आथे समधि जानकारी मिलती है. पाई गुर्दाज जी दिवारा, पाई गुर्दाज जी, गुरु अमर्दाज जी दे प्रादतार, चंदपला जी देश पुर्तर सन, ए तिज्जे चोथे पंजमेधे छेवे गुरु साहीब देश आई मुकाली सन, ओह एक महान कवियते लेखन सन, उनने उन्ताली वारां दि पाई वालावाली जनम साही, पाई मनी सिंदी जनम साहे रोधिया सख्धिरिष्टी तो बहुत मततपूरर बन्नय आझ जानुटा है इना जनम साख्या विछ घुरु नानक देव जी दे जनम, उधावसियां आते CP गुरु को साहीब द्वारा करतारपु अंद जहोंाठत घ किता गया है कुछ जनमसाख्यां विचे मनकर अधगलना आते शुद्ध तत्थ वी शामिल किते गए हैं उस्तो बाद गल करिए हुकमना में हुकमनाने में विच ओह आग्या पत्तर हन जो गुरु साहिब जय और नदे परिवारिक मेंबराद वारा समय समय ते सिख संक्ता देन जारी किते गए हुन तक उनान में हुकमना में प्राप्त होई हैं सब्तो बाद चौनती हुकमना में गुरु गविन सीज द्वारा जारी किते गए तेही हुकमनान में गुरु तेग बहादर जी द्वारा जारी किते गए बहुत हुकमनामें विच गुरु के लंगर लई र गुरु नानक देव जी जीवन दा संकेव बर्नन करो ता असी गल कर देव जी ज़े जनम थो नू सब नू पता ही है चोदर सुना तरीस वी नू राय पो इदितल बंडी भी क्यों ऐगी ता असी बचपन तो ऐसे याद कर देव आरे हैं तो फेर भी रिवीजन दी लोडनी है क परकिस्तान विच兒 नू नकाना साहिब दे नानाल जाने हैं गुरु साहिब दे पिता दना मैत्ता कालूा ते माता दना तरीपा थी गुरु साहिब दी इक प्यंड दना सी जिस दना बढ़ी नान की इना दे सारे ही आपकोने दे आत्म ज्यान तो बहुत ज्यादा कीशन, हैरान दे प्रबाविशन, जनेवुपान दी रसम उनना नो साल वी छोय सी, ता उनना जनेवुदी रसम किती गई ते प्रोहित नुबलाया गया हर दयालू, गुरु साहिब ने जनेवुपान दो इनकार गुरु साहिब नो कई कित्यां जीबे पशुचरोना खेती करना वबार ख्राण दा यतन किता पर गुरु जी दा मन किते भी न लग्या, व्यार दी गल्करियें ता 14 साल दी उमर वीचे गुरु साहिब दा व्यार बटाला दे पाई मूल चन दी पुत्री सुलक्नी न लग् मुदि खाने वीच नो कई गल्करियें ता 20 साल दि उमर दे वीच गुरु साहिब दे पिटा जी ननगर और बिपनान की को लब पेश दिता, ता गुरु साहिब ने जिज्या राम ने गुरु साहिब दोरद खाने मुदि खाने वीच लगवा दी तो उने नू ग्यान्दी प्राप्ती होई तो उने शब्दचारा नाको हिंदू नाको मुसल्मान उदासियां दी गलकादी है तो गुरु साहिब लोकावी विच लिया ग्यान्तान दूर करना तो अन्द विश्वाशन तो बाहर करदन इक प्रमातमा दी पूजा करना पाई चारेदा संदेज देन ले तार्मिक यात्रा में दे चले गए हते उननों उदासियां किया जान्दा करतारपु साहिब दी स्थापना 1921 वी विच दासिया तो जदवाब साहिब गुरु साहिब ने रावी नदी देखड़े ते करतारपुर शहर नामक नगर्दीव स्थापना गिती सी एथे गुरु साहिब ने अपने परिवार दे जीवन दे अंतिय मठारा वरे बताए इस गुरु साहीब ने लंगर दे संगाधि परथा शूरू किती इस था गुरु साहिब ने बहुत सारी गुर्पाने दी रचना भी किती जोती जोत समा उए थे पंदरupun Pacwa TIME गुरु दे ने पाई लैना नूं गुरु गधी दे दे जोती जोत समा गयने गुरु जी दे सिख्ट और भी देखो सबनेना पता ही हिंदे kitty न्युन डिसकस करने लोडनी गूरुझीन, जीन्दार परमातमा एक है परमातमा से रचन हार है परमातमा शक्तीशारली नरूप दो रूप न को सर गुन परमातमा सब कुल कर सकता है परमातमा की से डर नहीं पेमातमा अवगिन्दी चक्रतो मुखता है मनुखुनु रहें er को नहीं होना चाहता है मनुख भात अपनी इंद्रियां गुलाम नहीं होना चाहता है कामकरोग्स मोह AGD नशारे कोरी ति गल करेंकर अत्यों स्वाहद cha dilemm the विरोध गित्या ने विए शाष्तर मूर्ति पुजा तिर्थिया द्राद विरोध गित्या वह जो जो चलाईयांगे प्रनालियान उन्हों भी रद कित्या ने सन्या से दुआ सिनुई गल्त मन्या है अव्तारवाद विच्वी की नहीं रख दे हो जाती प्रथा तेस्तरियान अब रंद चक्कर विच नहीं पौने प्याना बेंदा ते उन्होंने रही पाने नू विशेश महत्व दित्ता है के प्रमातमादा खुकन नाली मन उप्ष्तर्थित्यान दोता है उसका हुकम है सारी दुनिया चटके चला जानता है आतम समरपन बहुत जरूरी है उन्ही द अब रंद ना फेरियू मल आते माता दना सबराई देंगी सी बचपन दी गल करिये ता गुरू अंगदेव जी दा मुडला ना पाई लेना सी ओना दे बचपन हरी के खडूर साई भीक बतीद होया बचपन तो ही तार्मी के विचारा दे सा नो दुर्गा माता दी पक्ति कर अक्ति कर दो गुरू आनकदेव जी ना मुलाकार दिगल करे समय है तक दिन पाय लेना जी ने पायज़ा जी दे मूहो हो आस्या दी बार द्वारöstे पाधि सुनया यह पाय लेना जी ज autant हूज पर्भावित होया के विजू जीनु मिलन दा फैसला किता वो करतारपुर साही भीचे गुरु जीनु मिले अठे गुरु जी जी जिए सक्षीत पेनने ज्यादा प्रभावित है कि गुरु साही बांदे पैरोकार बन गे तो ना कोली रह गये गुर्गद्धी दी प्राप्ति करे पाई लैना जी ने जीनु मिले खाटर अठे ुषुड जीनु मिले अठे खाटा फेसला फिए लोकार अठे और प्रभाु मिले अठे ख कैसे कि कंई डिकाये अ Software हो ने जी भुपिए लिक्वई ने जिलापी आठा फेसला किता लॆख्ते लेपार बनारा मिले के अलकी ड grain गैट कृआ जी बना दोइगल लगर्प्रत्था दर्विस्तार् लगर्धा सारा प्रबंत गुर्वंगर्द्वग देवजी संगत वोल्वारंब किता। गुरु जी ने महifications किता कि जिस परकारात्विक विकास ली नाम जब जरूरी है उसे परकार सरीथिक तंदरस्ति ले भी कसरत जरूरी है इसलिए कि गुरु साहीव ने ख़डूर साहीव एक खाला बनाया जिसमीर सिख्ष्टियां के कश्रत करती इसले गुरु साहीव ने ख़डूर साहीव ने लिए गुईंद्वाल ना दे शेहर दिस्थापना किती एन अगर छेती ही सिख्धान एक प्रसीत तिरस्थान बन गया हुमायू नाउन मुलाकाद 1540 वी शेर्चा सुरू कोल हारंतो बाद मुगल बाजशा हुमायू गुरु साहिब जी कोल आया तो गुरु जी दे शक्षियत तो एनना ज्यादा प्रभावित होया कि एक मुलाकाद कारण सिख्धाते मुगला विचकार जंगेस्थान संवन्त स्थापित हो गई उत्रादिकार दिनिक्ति गुरु साहिब ने अपने सर्दालू अमरदास जी नू गुरुगद्धी ले इत्रादिकार निक्ति जिया करके उनने ना सिर्फ गुरु नानक देव जी द्वारा चलाई गेर गुरुगद्धी ले प्रथानू कायम रख्या सगो सीख पांदे विकास दा मारग भी खोल रख्या गुरुगद्धी सम्माल देशं में गुरु मुळले सीलनावीं इचि गुरु मरदास जी यु केडिया अपकड़ाला करना अपया दासु अते दात्तु दाविरोद, दासु अते दात्तु गुरु अंगर देव जी दे बेटेशन, उनने गुरु अमर्दाजी नू गुरु मन्नन तो इनकार कर देता, उनने अपने आपने गुरु अंगर देव जी दातरादी का रेलान्या, संगताने दासु अते दात्तु उक्रवाल दाखिता अपने आपने गुरु अमर्दाजी ने संगता नुग समझाया कि बाबा शिरी चन गुरु अमर्दाजी ने संगता नुग संगता ना शरू क्रतेश्ट है गुरु साहिब ने संकतानों शांत रहना अपदेश दिता, एक दिन पिंडे बीच कुछ हत्यारवन व्यक्ति आगे, उनने बहुत सारे मुसलमानानों यमलोग पहुंचा दिता, उनने मुसलमानानों अपने किते दी सजा मिल गई, उनने सिखानों तंकरना चड़ दिता, हिंड में खाँ कर रहे हैं, अकबर ने गुर्व साहिब नुअपने दरबार विच बलाए, गुरु साहिब अपने शर्दालू पाइजेठानों अपवरदी दरबार विच बरत पेच पेचा고 मिलनतबाद अकबर ने गुरु साहिब ने निर्दौश बरार दिता, दे घूर टेर्चतान बन गया घुट लंगर प्रथा डान ने विस्तार किता सी देखो ज़ेड़ी लंगर प्रथा शुरू किती गई सी एदाने लायन के कोई भी अत्री लंगर शीता चाटे बिना ने दर्शन नहीं कर सकता लंगर भी रहे एट जात से लोक मिलके खाणा काम देहाँ मं इसलिए गुरु साहिब ने बाई मंजिया निसापना किते हर एक मंजीदे मुखी नो मंजीदार किया गया एक प्रसिद्धी होर भी दूरुकुत तक रह गई उदासी मद्दा खंडर गुरु बाबा शीरीचन जी ने देव अबदेशा तो प्रवारित हो के बहुत सारे सिख उदासी मत् भी शामी्न होन लगगए गुरु साहिब ने उदासी मत्दा की खंडर गिता य जोरण विजोरा विजोरण किता उन्हान ने भीदवा विवा अंतर जाती विवा दा समर्थ ही गिता उन्हें संगता नुलिभीन शीली वस्तवाली वत्तोकरम तो रोक्या गुरु राम दास जी ने 1577 चिर्वी नामक नगर जिस्थापना किती गुरु साहीब ने थे बभणज वखवा कित्या नाल समदित वपारियानों वसाया इनन वपारिया दोरा बनाया गया बजार गुरु का बजार नाल प्रसीद गोया ॢुरु राम दास विखे दो सेवर अ कमाले मायादी लोड भई इसलिए गुरु साहिव दरा मसंद परथा निर्वान किता गया मसंद परथा काने सिरफ मायादी समस्या दूर होई सगो सिख दर्म दे प्रसिद्धी भी कियो ही बहुत जादा फैल गई उदासियान ले विरोव दी समापती इस बार उदासियान ले वोड़ी बाबा शिरीचन गुरु राम दाग जिनों मिलेना मिसर आए उनने गुरु साहिव दीने मरता तो एनने ज्यादा प्रभाई भी तो है किने शिख दर्म दे भी दरोव करना बंद कर दीता उसते बाद कुरीतियान ले विरोव दीना ने किता ही है विद्वाग दे हक बीच भी गल किती है जाती प्रथा दे विरोव किती है ननिया परंपरावा स्थापित किती संगत पंगत मंजिदी प्रथा जारी रख्या प्रादम किती, उस्ते बाद गुर्बानी दी रचना किती, गुरु साइब ने 680 शब्दा दी रचना किती, इस दे नाले उनाने 4 लावा दा उचारन भी किता, अकबर नाले मितरता पुरन संबंध रहे होना दे, अकबर ने पंजाब दे किसाना लेक साल दा लगान भी की करत उस्ते बाद गुर्गदी से में गुरु अर्जन देव ने केडिये समस्या वाता, तब एखोई गला परी थी चांदा विरोद परी चीजा ने गुरु अर्जन देव ने बड़्दा बरा सी, और बहुत सवार थी सी, गुर्गदी ते अपना हक समस्दा सी, जद गुरु र नेटा कों सी, शेख, एहम असर हिंदी सी, एला है इसलाम तो इलावा होर किसे तरंदी तरक्य से नहीं कर सकती सी, इना ने गुरु अर्जन देव ने प्रभाव ने बड़्दे देख्या थी ना बरताष ना कर सकते ने गुरु साहिब दा विद्रो करना शुरू कर दिता, ब्रामणा दे विद्रो गुरु अर्जन देव जी दी शक्षियत दे प्रचार कां सिखा दा प्रभाव वद रहा सी, नितिज वज्यों समाज वीचे ब्रामणा दा प्रभाव कटना शुरू हो गया, गुरु साहिब दे द्वारा जात पा देखिला प्रचार करना वी ब्रा ब्रामणा नूँ पुसंद नहीं आया, इसलिए ब्रामणा ने गुरु साहिब दा विद्रो करना शुरू कर दिता, चंदु शाधा बीरेव चंदरिशा लाहर दा दिवान सी, वो अपने बेटे ले योग बर्धी तलाश कर रहाँ इसी, अपने बेटी दा रिष्टा गुर टुरुाइब घुलाब की बिल्ट्रों सांधिक पाघ कर दिनारा शिचांग के धियने किरे बाता है। च्रशाच ऐब गुरु थे करें कुछ दू हमाद बनकालिता है।